Hello everyone, I am Arju Chauhan, welcome back to the channel. आज हम अपने वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं development of listening skill. Language across curriculum की इंपॉर्टेंट टॉपिक है लिसनिंग स्किल का। आप जानते हो कि बेसिकली हमें लैंग्वेज में फोर स्किल्स को पढ़ना होता है। एक होता है reading, writing, listening and speaking. तो आज हम लिसनिंग स्किल के बारे में बात करने वाले हैं। तो लैंग्वेज को लर्न करने के लिए हमें सर्टन स्किल्स को लर्न करना इंपॉर्टेंट है और वो स्किल है listening, speaking, reading and writing. अब हम बात कर लेते हैं लिसनिंग के बारे में कि लिसनिंग बेसिकली क्या होता है। So listening, so listening is the process of receiving, किसी भी चीज़ को क्या करना, रिसीव करना, कंस्ट्रक्ट करना मीनिंग का, from and responding to spoken and non verbal messages to hear something with thoughtful intention. Basically क्या होता है, जब भी कोई व्यक्ति बात करता है तो दूसरा व्यक्ति उसको सुनता है, मीन्स मैसेज को रिसीव करता है, फिर उस मैसेज से, उन शब्दों से क्या करता है, वो मीनिंग को कंस्ट्रक्ट करता है कि यह व्यक्ति बात क्या कहना चाह रहा है, मीनिंग को कंस्ट्रक्ट करता है एंड then respond करता है स्पोकन वर्ड्स, जो चीज़ उसने सुनी उसका मीनिंग कंस्ट्रक्ट करा तो उस चीज़ के रिगार्डिंग वो अपनी क्या करता है, रिस्पॉन्ड देता है वर्बल या नॉन वर्बल मैसेज के लिए। Then to hear something with thoughtful intention, किसी चीज़ को किसी थॉटफुल इंटेंशन के लिए सुनना, हियर करना। Listening is an important skill that allow us to receive, क्या करती है, अलाउ करती है हमें to receive, understand and evaluate the information that is communicated to us. जो इन्फॉर्मेशन हमें किसी चीज़ को कम्युनिकेट करने के लिए बताई गई है उसको सुनना, सबसे पहले उसको सुनना, हियर करना, अंडरस्टैंड करना एंड इवेल्युएट करना कि ये बात क्या कही गई है, तो उसको हम बेसिकली लिसनिंग कहते हैं। ठीक है, अब बात कर लेते हैं कि लिसनिंग की प्रोसेस क्या होती है। ठीक है, लिसनिंग क्या है, listening is a conversal process. ये एक कन्वर्जल प्रोसेस है जिसमें क्या है, व्यक्ति अपने भावनाओं का, विचारों का आदान प्रदान करते हैं। In this process the student should be able to, student क्या कर सकते हैं, गाइज इसमें थोड़ी सी स्पेलिंग मिस्टेक है, आप प्लीज़ उसको इग्नोर कीजिए, आप जो कंटेंट है उसे समझने का प्रयास कीजिए। सो, uh, सबसे पहले अगर हम कहें तो to comprehend the oral message, जो भी ओरल मैसेज, मौखिक जो भी मैसेज कहा गया है उसको सबसे पहले कॉम्प्रीहेंड करना, उसकी व्याख्या करना। ठीक है, उसके बाद क्या किया जाता है, कॉम्प्रीहेंड द सिचुएशन, मैसेज को कॉम्प्रीहेंड करना, जो सिचुएशन है, जो परिस्थितियां हैं उसको कॉम्प्रीहेंड करना। Then to identify the speaker's feeling, जो व्यक्ति बोल रहा है उसकी फीलिंग्स को, उसके आइडियाज़ को, उसके पर्पस को क्या करना, आइडेंटिफाई करना। देन उसके बाद है आइडेंटिफाई द कॉन्टेक्स्ट, किस कॉन्टेक्स्ट में बात करी गई है उसको आइडेंटिफाई करना। उसके बाद है to identify relationship between the speakers, relationship क्या है स्पीकर का और लिसनर का, क्या रिलेशनशिप है इसे फाइंड आउट करने का काम की जाता है। उसके बाद thus listening is the accurate perception of what is being communicated. ठीक है, लिसनिंग क्या है कि लिसनिंग एक एक्यूरेट परसेप्शन है जिसमें क्या है, ये देखा जाता है कि क्या चीज़ कम्युनिकेट करने की कोशिश की गई है। अब बात कर लेते हैं, दो चीज़ें होती हैं, एक होती है लिसनिंग, दूसरी होती है हियरिंग। हियरिंग का मतलब होता है मात्र सुनना, लिसनिंग का मतलब है सुनना और समझना और उसके साथ साथ उसे रिस्पॉन्ड करना कि जो बात हमें कही गई है हम उसे उसी तरह से समझे हैं जिस तरह से सामने वाले ने कही है। सो, एक अगर हम लेमैन की भाषा में कहें तो वो लिसनिंग को और हियरिंग को सेम कहेगा। ठीक है, may appear to be one and the same thing, उसको लगेगा कि लिसनिंग एंड हियरिंग एक ही चीज़ है, but there is difference, but इसमें क्या है कि कुछ डिफरेंस है, ठीक है, between the two words. In fact hearing is a physical act. Hearing क्या है, एक शारीरिक एक कार्य है, शारीरिक क्रिया है। Everyone hear without deliberate effort, हर एक व्यक्ति बिना किसी एफर्ट के चीज़ों को सुनता रहता है, उसके ईयर्स में जो भी साउंड्स जाते हैं वो उसको क्या करता है, हियर करता है। Hearing is merely vibration of sound on the ear, हमारे ईयर्स में साउंड्स का वाइब्रेशन होता है उसे ही हम हियरिंग कहते हैं। ऑन द अदर हैंड, इसके अलावा यदि हम बात करें लिसनिंग की, listening requires voluntary voluntary attention. इसमें हमें क्या है, ऐच्छिक रूप से अपनी इच्छा से अटेंशन देनी पड़ती है and then making sense of what is being said, and ये देखना होता है कि सामने वाले ने क्या कहा है, उसकी सेंस क्या है, ठीक है। तो बेसिकली इसमें डिफरेंस क्या हुआ कि हियरिंग एक्सीडेंटल होती है, ठीक है, ये अपने आप ही कुछ भी साउंड चल रहा है हमारे आसपास में, ठीक है, गाने गाने चल रहे हैं या कुछ भी चीज़ हमारे आसपास कोई भी नॉइज़ आ रही है तो वो क्या है, हियरिंग है, वो एक्सीडेंटली हमारे कानों में पहुंचती है। और लिसनिंग जो होती है वो फोकस्ड होती है, हम उस पर सोच समझ के अटेंशन जो है वो फोकस करते हैं अपना। ये इनवॉलेंट्री होती है, हम ना चाहते हुए भी साउंड्स को क्या करते हैं, अ, सुनते हैं। Then ये वॉलेंट्री होती है, हम सोच समझ के लिसन करते हैं चीज़ों को, ये एफर्टलेस होती है एंड ये इंटेंशनल होती है। तो बेसिकली इसमें यही डिफरेंस है। अब listening is a skill that is important because, क्यों इंपॉर्टेंट है, because it helps us learn and understand the different things. हमें चीज़ों को लर्न करना, सीखना और उसको अंडरस्टैंड करना, समझना, अलग अलग चीज़ों को समझने के लिए लिसनिंग हेल्पफुल होती है। Usually a person who listen properly, जो पर्सन जो है प्रॉपरली चीज़ों को लिसन करता है, is able to react properly, ठीक है, अप्रोप्रिएटली। जो बच-, जो इंसान अच्छे से चीज़ों को सुनता है वही प्रॉपरली रिएक्ट कर पाएगा, ठीक है। So in a particular situation toward a particular person, अगर सामने वाला कह कुछ रहा है, हम सु-, सुन कुछ रहे हैं, समझ कुछ रहे हैं, तो क्या है, सब कुछ गलत हो सकता है, ठीक है, सिचुएशन बिल्कुल अपोजिट जा सकती है। तो एक अच्छा लिसन करने के लिए क्या है कि हमें जो व्यक्ति कहना चाह रहा है उसी बात को अच्छे से सुनना चाहिए, समझना चाहिए और फिर हमें उस पर रिएक्ट करना चाहिए।
अब बात कर लेते हैं कि लिसनिंग की प्रोसेस क्या है। तो सबसे पहले होता है रिसीव करना, हेयरिंग। कुछ भी चीज़ क्या करते हैं हम सुनते हैं, रिसीव करते हैं। सामने वाला जो भी हमें बात कहना चाह रहा है उसको हम सबसे पहले क्या करेंगे, हियर करेंगे, सुनेंगे, ठीक है, रिसीव करेंगे। रिसीव करने के बाद क्या किया जाता है, उसे अंडरस्टैंड किया जाता है कि उसके कहने का क्या अर्थ है, ठीक है, वो क्या कहना चाह रहा है, मीनिंग क्या है, तो लर्निंग होती है। उसके बाद हम उस चीज़ को क्या करेंगे, रिकॉल करेंगे, रिमेंबर करेंगे, ठीक है, रिमेंबर करेंगे कि हाँ ये बात ठीक है, ये बात कही गई है और इस कॉन्टेक्स्ट में कही गई है, रिमेंबर करेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, इवेल्युएशन करेंगे उस बात का, जजमेंट करेंगे, जजिंग करेंगे कि ये बात क्यों कही गई है, किस लिए कही गई है, ये सही है या नहीं है। इस चीज़ को जज करने के बाद हम क्या करेंगे, आंसर देंगे, रिस्पॉन्ड करेंगे, ठीक है, रिस्पॉन्ड करेंगे और फिर सामने वाला उसे रिसीव करेगा। इस तरह से जो लिसनिंग की प्रोसेस है वो चलती रहती है, ठीक है। अब आगे बात करते हैं कि पर्पस एंड एम क्या है, एम एंड पर्पस क्या होता है लिसनिंग का। सो, सबसे पहला है development of ability to listen attentively, ठीक है। हमारे अंदर क्या है, एबिलिटी, चीज़ों को ध्यान से सुनने की एबिलिटी और अटेंटिवली सुनने की एबिलिटी हमारे अंदर डेवलप हो जाती है। To enable the student for accurate pronunciation, students की प्रोनाउंसिएशन जो होती है वो अक्यूरेट हो जाती है, वो सही शब्दों को क्या करता है, बोल पाता है, उसका प्रोनाउंसिएशन सही कर पाता है। To best all the ability of comprehending the ups and downs of tone, tones क्या है, कौन सी टोन अप जा रही है, कौन सी डाउन जा रही है, उसको यूज़ करना बच्चे को आ जाता है। स्ट्रेस कहाँ पर देना है, ठीक है, वाक्यों पर स्ट्रेस कहाँ पर देना है, तो ये सब बच्चा आ, सुन सकता है, क्योंकि वो जब दूसरों को सुनेगा, लिसन करेगा, तभी उसको वो चीज़ें आएंगी। Then provide knowledge of various styles of oral expression, oral expression के अलग अलग स्टाइल्स के बारे में उसे जानकारी मिल जाती है। Then to develop the ability of comprehend, ठीक है, कॉम्प्रीहेंड, लिसन करने के बाद वो कॉम्प्रीहेंड करना सीख जाता है, ठीक है, चीज़ों को। To encourage the speaker to communicate fully, openly and honestly, ठीक है। उसके बाद है कि to gain a full and accurate understanding into the speaker point of view and ideas. ये थे बेसिकली इसके एम एंड पर्पस। अब हम बात कर लेते हैं कितने टाइप की लिसनिंग होती है। एक होती है discriminative listening, then pretense listening, selective listening, attentive listening and effective listening. चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले डिस्क्रिमिनेटिव, डिस्क्रिमिनेटिव का मतलब है क्या, भेद करना, ठीक है, डिफरेंस देखना।
It involves identifying the difference between various sounds. इसके अंदर बच्चा क्या करता है, अलग अलग साउंड के बीच में डिफरेंस करना सीखता है कि कौन सा साउंड किस वर्ड की, किस लेटर की क्या साउंड है, ठीक है, वो इनके बीच में डिफरेंशिएशन करना सीखता है। दूसरा होता है प्रोटेंस लिसनिंग। इसमें क्या होता है, it involves more hearing than listening. इसमें क्या है, हियरिंग कम होती है, लिसनिंग ज़्यादा होती है, मतलब हम सुनते कम है बट उस चीज़ को देखते और अंडरस्टैंड करते ज़्यादा हैं। It mean that pretending through facial expression, facial expression के द्वारा जो चेहरे के भाव होते हैं उनको देख करके that one is listening when accurately which when actually are not, ठीक है। इसमें क्या है कि हम हियर कम करते हैं, सुनते कम हैं, लिसन ज़्यादा करते हैं, मतलब क्या होता है कि चीज़ों को समझते ज़्यादा हैं। Selective listening, it involves selecting the desired part of the message. इसमें हम सिर्फ मैसेज का जो चीज़ हम सुनना चाहते हैं, desired part of the message, वही सुनते हैं और बाकी के मैसेज को हम क्या कर देते हैं, इग्नोर कर देते हैं, ignore the undesired part of message. Selective हम अटेंशन जो है वो पे करते हैं लिसन करते समय। Then attentive listening, so it requires that the listener fully concentrate. इसमें क्या होता है, जो लिसनर होता है पूरी तरह से कंसंट्रेट करता है, क्या बात कही गई है उसको अंडरस्टैंड करता है, रिस्पॉन्ड करता है, then remember, उस चीज़ को याद रखता है what is being said, वो क्या बात कही गई है। उसके बाद आ जाती है इफेक्टिव लिसनिंग। इफेक्टिव लिसनिंग का क्या मतलब हुआ, it is actively, it is actively absorbing the information given to you by the speaker showing that you are interested, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जो भी इंफॉर्मेशन दी जा रही है स्पीकर के द्वारा उस चीज़ को एक्टिवली अब्जॉर्ब करना, ठीक है, और अपना इंटरेस्ट शो करना कि हाँ आप जो भी चीज़ बता रहे हो हम वो चीज़ सुन रहे हैं, उसको समझ पा रहे हैं। अब आगे बात करते हैं इम्पॉर्टेंस की, कि इम्पॉर्टेंस क्या होता है लिसन करने का। So communication is not complete without effective listening. Communication के लिए इफ़ेक्टिव लिसनिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। अगर आप अच्छे से सुनेंगे तभी आप उसे समझ पाएंगे, तभी आप उसकी, उस पर अपनी फीडबैक दे पाएंगे। तो एक अच्छे कम्युनिकेशन के लिए इफ़ेक्टिव लिसनिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। And attentive listener stimulate better, better speaking, speaking the speaker, ठीक है। So a good listener learns more than an in, indifferent listener, ठीक है। एक अच्छा लिसनर जो होता है वो चीज़ों को बेटर अंडरस्टैंड कर पाता है, ठीक है। A good listener is learn to detect prejudices, assumptions and attitude. एक अच्छा लिसनर ही क्या है, जो भी प्रेजुडिसेस चल रही है, पुरानी विचारधाराएं चल रही हैं, ठीक है, पुरानी परंपराएं चल रही हैं और जो एटीट्यूड्स हैं उनको समझ पाता है, ठीक है, क्या चीज़ सही है क्या चीज़ गलत है, वो अगर सुनेगा तभी उस चीज़ को समझ पाएगा। Then helpful in making the student active, students को एक्टिव रखने के लिए बहुत हेल्पफुल है listening skill. Then helpful in making the subject easy and comprehensible.
किसी भी सब्जेक्ट को इजी बनाने के लिए, ठीक है, और उसको कॉम्प्रिहेंसिव बनाने के लिए भी क्या है, लिसनिंग स्किल इंपॉर्टेंट होती है। Helpful in making the knowledge permanent. अगर नॉलेज हमारे दिमाग में परमानेंट रहे, ज्ञान परमानेंट रहे, तो उसके लिए भी हमें अच्छे से चीज़ों को लिसन करना आना चाहिए। उसके बाद करेक्टरिस्टिक्स की बात कर लेते हैं कि इसकी क्या क्या करेक्टरिस्टिक्स हैं। पहला है speaker should be one. Speaker हमेशा एक होना चाहिए, ये नहीं कि एक से ज़्यादा व्यक्ति बात कर रहे हैं तो हम एक की भी बात को प्रॉपर सुन नहीं पाते हैं, तो एक टाइम पर एक ही व्यक्ति को बोलना चाहिए। एक्यूरेट प्रोनाउंसिएशन, उसकी प्रोनाउंसिएशन बिल्कुल एक्यूरेट होनी चाहिए, ठीक है, जो चीज़ वो कह रहा है वो बिल्कुल सही तरीके से कहे। देन मेंटल प्रिपेयर्डनेस, तो प्रिपेयर्डनेस जो है वो मेंटली वो पहले से ही दिमागी तौर पर तैयार होना चाहिए, ठीक है। अगर ऐसा नहीं कि अगर वो चीज़ों को सुनना ही नहीं चाहता, लिसन ही नहीं करना चाहता और उसको धक्के से बिठाया जा रहा है किसी भी बच्चे को या ऑडियंस को, तो वो पूरा प्रॉपर ध्यान नहीं दे पाएगा। तो मेंटल प्रिपेयर्डनेस बहुत ज़रूरी है। Ups and downs in language, language बोलते समय बहुत सारे उतार चढ़ाव आते हैं भाषा में, तो उनको ध्यान में रखना चाहिए, यानी कि एक ही लय में बोला जा रहा है, अप्स एंड डाउन्स इंपॉर्टेंट है। Then statement should be related to the study, जो भी आप चीज़ बता रहे हैं बच्चे को वो स्टडी से रिलेटेड होनी चाहिए, इरेलीवेंट नहीं होनी चाहिए, ठीक है। टॉपिक का ध्यान रखना चाहिए, प्रॉपर एनवायरनमेंट होना चाहिए एंड ड्यू प्रैक्टिस, लगातार बार बार प्रैक्टिस करनी चाहिए, तभी हम क्या है अच्छे से लिसन कर पाएंगे। अब बात कर लेते हैं different kind of listening material कि कितनी तरह के लिसनिंग मटेरियल्स का इस्तेमाल किया जा सकता है। पहला होता है विजुअल मटेरियल, जिनको हम देख सकते हैं, which which use sense of vision, sense of vision जो क्या है देखने के काम आती है। ऑडियो मटेरियल होता है, it involve sense of hearing, ठीक है, इसमें क्या हम सुन सकते हैं। देन ऑडियो विजुअल, इसमें हम सुन भी सकते हैं एंड देख भी सकते हैं। जैसे कि रेडियो है, ठीक है, रेडियो क्या होता है आप, आप सबने सुना होगा कि we can, we can know about the broadcast time and date of the linguistic educational program from the list of radio program. इसमें audio material, poem, story, drama etcetera educate for development of skill through radio. तो हम रेडियो से क्या है चीज़ों को सुन सकते हैं। बहुत सारे एजुकेशनल प्रोग्राम्स रेडियो पर टेलीकास्ट किए जाते हैं, तो टीचर्स क्या कर सकते हैं कि उन जो प्रोग्राम है उनका शेड्यूल बना करके बच्चों को दे सकते हैं, तो जिससे कि बच्चे उनको सुन करके अपनी जो लिसनिंग स्किल है उसको इम्प्रूव कर सकते हैं। ग्रामोफोन्स होते हैं, ठीक है, if the gramophone is used appropriately for the listening skill then it is proved to be very useful in recording many teaching methods. So impressive अगर हमें लेक्चर बच्चे को देना है of the talented experience teachers that can be used of various places and times, तो हम ग्रामोफोन का बहुत ज़्यादा अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं बच्चों की लिसनिंग स्किल को इम्प्रूव करने के लिए। The biggest advantages of Gramophone is that the same task can be recited so many time, ठीक है, सेम टास्क को हम क्या है बार बार सुन सकते हैं। सो, क्योंकि उसमें रिकॉर्ड हो जाती है। Then as per the wish of the students education of the pure pronunciation and proper pure language can be imparted through effective manner, ठीक है। तो ग्रामोफोन में हम कुछ भी चीज़ जब हम बोलते हैं तो वो रिकॉर्ड हो जाती है और हम नंबर ऑफ टाइम्स जब स्टूडेंट चाहे हम उसको सुना सकते हैं। टेप रिकॉर्डर्स होते हैं, so tape recorders is brought into use like gramophone. Gramophone की तरह हम टेप रिकॉर्डर को भी यूज़ कर सकते हैं। In any of the context can be listen again and again. इसमें भी हम चीज़ों को अगर एक बार रिकॉर्ड करते हैं तो उसको बार बार हम सुन सकते हैं विदाउट एनी डिफ़िकल्टी। इसके साथ टेलीविज़न भी है, ठीक है। So television is the refined form of radio. Radio की एक रिफाइंड फॉर्म है, इसी का एक एडवांस फॉर्म माना जाता है। इसमें हम चीज़ों को देख भी सकते हैं और सुन भी सकते हैं। So we can only listen to the sound to the story, poem, drama broadcast in the radio. Radio में सिर्फ हम क्या चीज़ों को सुन सकते हैं, बट टीवी में हम क्या कर सकते हैं, टेलीविज़न में हम चीज़ों को देख भी सकते हैं एंड सुन भी सकते हैं। But in the television visualise things, ठीक है, along with the listening. So this is more effective source. उसके बाद है लैंग्वेज लेबोरेटरी। इसमें क्या है, it has its own significant places in developing the listening skill of the language teaching. There is a tape recorder, इसमें tape recorder and some cassettes होती हैं। There are headphones besides it and the teacher can listen to the pronunciation of the students either in assistant, assistant sitting in the laboratory. The students also can ask questions to the teacher, either they help devices और the teachers and the answer same immediately. तो टीचर्स क्या कर सकते हैं, बच्चों की वॉइस को रिकॉर्ड कर सकते हैं, उसको सुन सकते हैं। इसमें कैसेट्स एंड टेप रिकॉर्डर्स होती हैं, तो हर बच्चे की जो भी बच्चा बोल रहा है, ठीक है, उसको रिकॉर्ड किया जा सकता है और उसको सुन, सुना जा सकता है। यदि बच्चा कुछ गलत चीज़ों को प्रोनाउंस किया, कर रहा है, प्रोनाउंसिएशन गलत है, तो टीचर उसको इम्प्रूव कर सकते हैं। Then लिंगुआफोन्स होते हैं। This is the device of the category of gramophone and tape recorder. Tape recorder gramophone की तरह ही ये एक लिंगुआफोन जो है डिवाइस इसका यूज़ किया जाता है। And it is done in education order and pronunciation accuracy, ठीक है। इसका भी हम प्रयोग क्या है, इसका हम प्रयोग पर, जो प्रोनाउंसिएशन है उसको एक्यूरेट करने के लिए करते हैं। उसकी उसी तरह से डिस्क रिकॉर्डर होता है। So the use of this expensive devices is done the skill like purifying the pronunciation and bringing improvement in the listening pace, ठीक है। इसका भी हम इस्तेमाल करते हैं, काफ़ी एक्सपेंसिव डिवाइस माना जाता है अगर हमें प्रोनाउंसिएशन को प्योरीफाई करना है, ठीक है, शुद्ध करना है और लैंग्वेज को इम्प्रूव करना है तो इसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं activities related to the to the development of listening skill की लिसनिंग स्किल के लिए कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ जो है हम यूज़ करते हैं।
सो इसके लिए क्या है, clear, accurate and recitation reading. हमें क्लियर और एक्यूरेट रीडिंग जो है बच्चों से वो करवानी चाहिए। So the ideal reading done by the teachers and in the classroom imitation done by the other students, ठीक है। अब जैसे टीचर बोलेगा बच्चे उसको सुनेंगे और उसको इमिटेट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। So students by listening attentively attain the knowledge of pure pronunciation and stress. तो बच्चा सुनने से ही क्या है, उसको पता चल जाएगा किस चीज़ की प्रोनाउंसिएशन किस तरह से की जाती है और किस वर्ड पर ज़्यादा स्ट्रेस देना और किस पर नहीं देना है, ठीक है। उसके साथ डिक्टेशन के थ्रू भी हम क्या है बच्चे को सिखा सकते हैं। Dictation is a powerful and meaningful activities for practicing good listening, listening skill. So the students have to write after listening in the dictation activity. तो टीचर्स जो है वर्ड्स को बोलता है एंड बच्चे उसको लिखते हैं, ठीक है, सुनते हैं एंड लिखते हैं, जिससे क्या उनकी जो लिसनिंग स्किल है वो डेवलप हो जाती है। उसके साथ साथ speech, so speech is the best source of developing verbal expressions among the children. बच्चों को जो वर्बल एक्सप्रेशन सिखाने हैं कि किस वर्ड का क्या एक्सप्रेशन है, तो उसके लिए स्पीच इंपॉर्टेंट होती है। तो speech is also a quality source of developing listening skill. That the children should be told beforehand that they should listen to the speak attentively. उनको कहा जाता है कि आप जो भी बोला जा रहा है उसको अटेंटिवली सुनो, because letter उसके बाद क्या है, आपसे क्वेश्चंस पुट किए जाएँगे, आपसे क्वेश्चन आस्क किए जाएँगे and they have to answer those question accurately, और आपको फिर एक्यूरेटली उन क्वेश्चंस का आंसर देना है। तो बच्चे क्या करते हैं, चीज़ों को ध्यान से सुनते हैं, ठीक है। So in such a situation in order to answer the question the students listen to the speech attentively. तो बच्चे स्पीच को जो भी बोला जा रहा है उसको ध्यान से सुनते हैं। उसके बाद हम डिबेट करवा सकते हैं, ठीक है। डिबेट तो बहुत इंपॉर्टेंट है, डिबेट से हमारी लिसनिंग और जो हमारी, अ, स्पीकिंग स्किल है बहुत अच्छे से इंप्रूव हो जाती है। Debate is an, uh, advantages and meaningful activities from the viewpoint of developing listening skill because the students that participate in this activity they have to listen to every talk attentively. अब वो हर एक चीज़ को, जितने भी बच्चे पार्टिसिपेट कर रहे हैं, हर एक की टॉक को, हर एक की बात को ध्यान से सुनते हैं, तभी तो वो अपनी बात को अपने, अ, दूसरों के सामने रख पाएँगे। So after the debate is over, जैसे डिबेट ओवर होती है, the question should be asked in the whole class, so, uh, there would be testing the development of listening skill. तो इस तरह से क्या है, उनकी लिसनिंग स्किल को डेवलप किया जा सकता है डिबेट के थ्रू। उसके बाद हम क्वेश्चन आंसर मेथड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं कि टीचर्स जो है क्लासरूम में बच्चों से क्वेश्चन आंसर पुट कर सकते हैं। So this activity is very, uh, is very old, ठीक है, but is much meaningful and effective. ये पुरानी है बट ये बहुत मीनिंगफुल भी इफेक्टिव भी मानी जाती है। The teacher should ask the questions to the childrens along with the development of lesson. मतलब लेसन को पढ़ाने के बाद टीचर क्या करते हैं, बच्चों से क्वेश्चंस पुट ऑन करते हैं। So it can be said that development of lesson should be done accordingly to the question answer method. So by doing so, all the students of the class listen attentively, uh, to the teachers and remain careful in the class. तो अगर टीचर ऐसे कहते हैं कि हम चैप्टर को ख़त्म होने के बाद आपसे क्वेश्चन पूछेंगे, तो बच्चे उस चीज़ को ध्यान से सुनते हैं क्योंकि उनसे क्वेश्चन पुट किए जा सकते हैं। Then recitation and listening of stories, ठीक है, सुनना लिसनिंग को, ठीक है, स्टोरीज़ को सुनना और लिसन करना। So the teacher by sitting among the childrens first of all tell them the story. तो टीचर क्या करता है, बच्चों को स्टोरी सुनाते हैं and the childrens listen attentively. तो और बच्चे उसके साथ क्या करते हैं, स्टोरी को बहुत अच्छे से लिसन करते हैं and the teacher himself after telling the story ask the questions, ठीक है। तो क्या करते हैं teacher, let any childrens tell the story. फिर टीचर क्या करते हैं, खुद स्टोरी सुनाने के बाद किसी भी बच्चे को बोल देते हैं कि जो मैंने सुनाया आप उसको सुनाइए, ठीक है, उसको बोलते हैं सुनाने के लिए। By doing so it comes to know whether the childrens have listen to the story attentively. इससे पता चल जाता है क्या बच्चे, बच्चों ने स्टोरी को सही में सुना, जो भी करेक्टर बताए गए, जो भी स्टोरीज बताई गई है, बच्चों ने उसको सेम बताया है या नहीं बताया है। So telling story is a powerful and effective source of teaching the listening skill. Listening skill को सिखाने का बहुत ही पावरफुल तरीका है ये। And because the young childrens have a lot of enjoyment, क्योंकि बच्चों को क्या है बहुत अच्छा लगता है स्टोरी सुनना, तो ये एक बहुत अच्छा मेथड माना जाता है। उसके साथ पोइट्री रीडिंग करवाना, ठीक है, poetry reading is an extremely useful technique in learning the oral skills. Oral skill को सिखाने का बहुत अच्छा तरीका है क्योंकि इसमें राइमिंग्स होती हैं, तो बच्चे को पोइट्री कैसे बोलनी है ये भी आ जाती है। So it can done through both type, हम इंडिविजुअल भी कर सकते हैं, ग्रुप के साथ भी कर सकते हैं। Then it provides the golden opportunity to learn the listening skill. उसके साथ साथ ड्रामा के थ्रू भी द आर्ट ऑफ एक्ट, ठीक है, the art of acting is useful technique of developing the qualities of listening. उसके बाद हम देख लेते हैं कि कुछ अदर, अ, जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ भी होती हैं, जैसे हम ग्रुप डिस्कशन कर सकते हैं। ग्रुप डिस्कशन से भी बच्चे क्या है अच्छे से, अ, दूसरों की बातों को सुनेंगे, अपनी बातों को दूसरों के सामने प्रस्तुत करेंगे, ठीक है। स्टोरी रीडिंग, अ, कंपटीशन के थ्रू, चिल्ड्रन असेंबली के थ्रू, न्यूज़पेपर रीडिंग हम बच्चों से करवा सकते हैं। Drama and debate, debate and drama competition के थ्रू। उसके साथ साथ क्या है, listening of various programmes broadcast from radio, radio पे जो भी प्रोग्राम आते हैं बच्चों को सुना करके। Listening of speech of the experts, कुछ एक्सपर्ट्स होते हैं उनकी स्पीच को सुना करके।
By giving the opportunity of listening telephone telephone को uh, कैसे सुनना है उसका कैसे आंसर देना है इसके थ्रू भी हम बच्चों को सिखा सकते हैं। By organizing such games pertaining to language where the students get opportunity of listening the message and forwarding the same ठीक है, कुछ गेम्स इस तरह से कंडक्ट करवाए जा सकते हैं कि बच्चों को इस तरह की अपॉर्चुनिटी दी जाती है कि वो पहले सुनेंगे जो बात कही गई है, फिर अपना मैसेज जो है वो फॉरवर्ड करेंगे। तो इस तरह से भी हम क्या है को करिकुलर एक्टिविटीज़ के थ्रू भी बच्चों को लिसनिंग स्किल सिखा सकते हैं। एट द एंड हम क्या कह सकते हैं in net in nutshell it can be said that listening aids human beings not only the quest of sharing their message but also contribute in improvement and growth of the communication ठीक है? तो क्या है, सिर्फ मैसेज को सुनना ही नहीं बल्कि उनकी जो कम्युनिकेशन स्किल है उसको ग्रो करना, उसको इम्प्रूव करने में भी ये हेल्पफुल होती है। And it is shown that most people listen if ineffectively ये बहुत ज़्यादा देखा जाता है कि जो लोग होते हैं वो बहुत ही इनइफेक्टिवली चीज़ों को सुनते हैं and they do not understand what is said ठीक है, सामने वाला क्या कहना चाह रहा है उसको बिल्कुल भी नहीं समझते हैं। And that a result of misunderstanding इसी कारण से misunderstanding confusion and finally conflict among the person जिसके कारण जब हम किसी चीज़ को ध्यान से सुनेंगे ही नहीं, समझेंगे नहीं, तभी हम उस चीज़ को मिसअंडरस्टैंड कर पाएँ, करते हैं, कन्फ्यूजन क्रिएट होती है और लड़ाई झगड़े हो जाते हैं। If sufficient efforts is made to improve it अगर हम सही से इन पर क्या है ध्यान लगाएंगे, so one is the listening will eventually become good and society will function successfully. अगर हम चीज़ों को थोड़ा सा अपना एफर्ट लगाएंगे समझने के लिए तो हम चीज़ों को अच्छे से बेहतर तरीके से समझ पाएंगे और सोसाइटी में जो भी फंक्शंस है वो प्रॉपरली सक्सेसफुली होंगे, लड़ाई झगड़े कम होंगे, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही। तो आज हमने पढ़ा कि लिसनिंग स्किल के बारे में, लिसनिंग स्किल की इंपॉर्टेंस क्या है, करेक्टरिस्टिक्स क्या है, ठीक है, हम किन किन सोर्सेज का यूज़ करके लिसनिंग स्किल को इम्प्रूव कर सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।